हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा मैथ्स का PracticeSet16 करने वाले हैं, ठीक है। इसमें जितने भी क्वेश्चन है मैं सारे आपको सॉल्व करवाऊंगा, इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना, ओके। तो इसमें देखो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, if 317 multiply by 45 is equal to 14,265, then 3.17 multiply by 4.5 is equal to what. देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे आपको नंबर दिया गया है 370 मल्टीप्लाई बाय 45, जिसका आंसर हमारा है 14,265। सेम नंबर आपको यहाँ पे दिया गया है, लेकिन इसमें पॉइंट लगाया गया है। देखो क्या है, 3.17 है, यहाँ पे पॉइंट नहीं है, और जिससे मल्टीप्लाई हुआ है वो है 45, यहाँ पे 4.5 है, सेम नंबर है, यहाँ पे पॉइंट है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा? आंसर तो यही सेम आपका होगा जो इसका आया है, लेकिन इसमें पॉइंट लगेगा। कैसे, देखो मैं आपको बताता हूँ। पहले हम ये वाला लिख देते हैं हमारा यहाँ पे जो मैं आंसर लिखना है क्या है, 3.17, 3.17 मल्टीप्लाई बाय क्या है 4.5 is equal to. देखो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, there are in all 3 decimal places. अब देखो ये नंबर में कितने डेसिमल प्लेसेस है दोनों नंबर को मिला के, यहाँ पे कितने नंबर के बाद पॉइंट है, 1 2, यहाँ पे 2 नंबर के बाद पॉइंट है। यहाँ पे कितने नंबर के बाद पॉइंट है, 1 नंबर के बाद पॉइंट है। देखो ये यहाँ पे 2 नंबर के बाद पॉइंट है, यहाँ पे 1 नंबर के बाद पॉइंट है, तो दोनों को मिला के कितना हमारा हो जाएगा 3, मतलब 3 डेसिमल प्लेसेस है हमारे ये वाले नंबर में, दोनों नंबर में। तो हम क्या करेंगे, हमारा जो यहाँ पे आंसर आया है बिना पॉइंट का जो आंसर आया है, आया है उसको हम पहले यहाँ पर लिखेंगे। तो लिखते हैं हमारा क्या है 14,265 लिख दिए। अब हमें क्या करना है, क्योंकि यहाँ पे 3 डेसिमल प्लेसेस हमारी है, यहाँ पे 2 और यहाँ पे 1, दोनों को मिला के 3 डेसिमल प्लेसेस है, तो हम 3 नंबर के बाद पॉइंट लगा देंगे, 1 2 3। इसके बाद हम यहाँ पर पॉइंट लगा देंगे, ओके। तो हमारा क्या हो गया 14.625, सॉरी 265, ये हमारा है आंसर। समझ गए आप कैसे करना है। ये हो गया हमारा फर्स्ट। अभी सेकंड क्या है, सेम टाइप का क्वेश्चन है, क्या बोल रहे हैं, if 503 multiply by 217 is equal to one lakh nine thousand one hundred and fifty one, then 5.03 multiply by 2.17 is equal to what, आपको पूछ रहे हैं। आप यहाँ पर चेक करो कि यहाँ पर डेसिमल प्लेसेस कितने हैं। तो कैसे, देखो यहाँ पर कितने नंबर के बाद पॉइंट है, 1 2, यहाँ पे 2 नंबर के बाद पॉइंट है। यहाँ पे कितने नंबर के बाद पॉइंट है, राइट साइड से आपको काउंट करना है, कितना 1 2, यहाँ भी 2 नंबर के बाद पॉइंट है, तो यहाँ भी हमारा डेसिमल प्लेस क्या है 2। अब तो यहाँ भी 2 नंबर के बाद पॉइंट है, यहाँ भी 2 नंबर के बाद पॉइंट है, तो 2 प्लस 2 कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा 4।
ठीक है? तो मतलब कि हमारा जो डेसिमल प्लेस यहाँ पर है वो फोर है, ठीक है? तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो बिना पॉइंट का जो नंबर था, जो आंसर आया है, इसमें हमें राइट साइड से चार नंबर के बाद हमें पॉइंट लगाना है। तो कैसे आप लिखोगे? पहले आप लिख दो there are in all four decimal places, मतलब कि यहाँ पे चार डेसिमल प्लेसेस हमारे पास हैं। तो हम कैसे लिखेंगे, हमारे नंबर क्या दिएगा, five point zero three multiply by two point one seven equal to, ये वाला नंबर आप लिखो one lakh nine thousand one hundred and fifty one. कितने नंबर के बाद पॉइंट है? चार। हमारे चार डेसिमल प्लेसेस है, यहाँ भी दो नंबर के बाद पॉइंट, यहाँ भी दो नंबर के बाद पॉइंट, तो टू प्लस टू कितना हो गया? फोर। तो चार डेसिमल प्लेसेस है, तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर, तो हमारा यहाँ पे नाइन के बाद यहाँ पर हमारा पॉइंट आएगा। तो क्या हो गया हमारा ten point nine one five one, ये आपका फाइनल आंसर है। ओके, इस तरीके से आपको लिखना है। ये हमारा है फर्स्ट वाला, sorry my pen is not working, ये हमारा है सेकंड। ओके, अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री पर। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें क्या दिया, मल्टीप्लाई। हमें मल्टीप्लाई करना है। क्या हमें दिया गया है यहाँ पर? हमें यहाँ पर डेसिमल फ्रैक्शन दिया गया है। तो है आपको मल्टीप्लाई किससे किससे करना है, two point seven multiply by one point four. एकदम सिंपल है, आपको जैसे नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन जैसे आप करते हो वैसे ही करना है। क्या है, two point seven multiply by one point four. अभी देखो अब मल्टीप्लाई करो नॉर्मली बिना पॉइंट लगाए, फोर सेवन ज़ीरो क्या होगा आपका ट्वेंटी एट, तो आपका एट यहाँ पर, टू यहाँ पर आपका कैरी ओवर। ओके, उसके बाद आपका क्या होगा, फोर टू ज़ीरो क्या है एट, एट प्लस टू क्या होगा आपका टेन, तो यहाँ पे आप टेन लिख दो। उसके बाद आपके क्या है, अब देखो आगे हमारा मल्टीप्लिकेशन वन सेवन ज़ीरो सेवन, one two zero two हो गया। अब इसे हमें क्या करना है, ऐड करना है, तो ऐड करते हैं एट, यहाँ पे हमारा एट आ जाएगा, नीचे कुछ भी नहीं है तो ये एट, जीरो प्लस सेवन हमारा यहाँ पे सेवन आ जाएगा, वन प्लस टू हमारा यहाँ पे थ्री आ जाएगा। ठीक है, तो हमें क्या मिला थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी एट। अब हमें क्या करना है, हमें पॉइंट लगाना है। तो कैसे हम लगाएंगे, यहाँ पर देखो आपको यहाँ पर कितने नंबर के बाद पॉइंट है, एक नंबर के बाद है, और ये देखो यहाँ भी कितने नंबर के बाद पॉइंट है, एक नंबर के बाद। तो हमारे डेसिमल प्लेसेस कितने हैं, यहाँ पे एक नंबर के बाद पॉइंट, यहाँ पे एक नंबर के बाद पॉइंट, तो वन प्लस वन टू, मतलब हमारे टू डेसिमल प्लेसेस हैं। तो हम यहाँ पे दो नंबर के बाद पॉइंट लगाएंगे, वन टू, तो हमारा यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा। तो हमारा फाइनल आंसर क्या है, थ्री पॉइंट सेवन एट। इस तरीके से आपको करना है। ठीक है, फर्स्ट कर लिया हमने, अभी हम चलते हैं सेकंड पर। तो देखो यहाँ पे आपको क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया गया, हम यहाँ पर six point one seven multiply by three point nine.
ठीक है? तो इसे हम कैसे करेंगे? यहाँ पे आप लिखो आपका सॉल्यूशन, मल्टीप्लाई करते हैं six point one seven multiply by three point nine. Simple multiplication करते हैं बिना पॉइंट लगाए अभी हम। नाइन सेवन ज़र क्या होता है? सिक्सटी थ्री, तो आपका थ्री यहाँ पर, सिक्स आपका कैरी ओवर, नाइन वन ज़र क्या होगा? नाइन प्लस सिक्स क्या हो जाएगा आपका? फिफ्टीन, तो फाइव यहाँ पर आपका और one carry over. Nine six ज़र क्या होगा? Fifty four, fifty four plus one क्या हो जाएगा? फिफ्टी फाइव, तो आपका यहाँ पर फिफ्टी फाइव। ओके, अब नीचे आते हैं। थ्री सेवन ज़र क्या होगा? ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन का वन यहाँ पर और आपका two carry over. Three one ज़र क्या होता है? थ्री प्लस टू क्या हो जाएगा आपका? फाइव। थ्री सिक्स ज़र आपका क्या हो जाएगा? एटीन, तो एटीन आप यहाँ पर लिख दोगे वन एट एटीन। ओके, अब हो गया। अब इसे हमें क्या करना है? ऐड करना है। आपका यहाँ पे थ्री, नीचे कुछ भी नहीं है तो आपका थ्री यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पे आप चाहिए तो जीरो डाल दो, तो थ्री प्लस जीरो थ्री ही होगा। फाइव प्लस वन क्या हो जाएगा? Six, five plus five ten, ten का जीरो यहाँ पर one carry over. Five plus eight क्या होगा? थर्टीन, जो प्लस वन आपका होगा जो कैरी ओवर वाला फोर्टीन, तो फोर्टीन का फोर यहाँ पर वन कैरी ओवर, वन यहाँ पर सिर्फ है और कैरी ओवर वाला वन, तो वन प्लस वन हो जाएगा आपका टू। आपका आंसर क्या है? Twenty four thousand sixty three. अब क्या करना है आपको, यहाँ पे पॉइंट लगाना है। कैसे लगाओगे? यहाँ पर कितने पॉइंट के बाद आपका, कितने नंबर के बाद पॉइंट है? वन टू, कितने? दो नंबर के बाद आपका पॉइंट है। यहाँ पे एक नंबर के बाद आपका पॉइंट है, तो टू प्लस वन हो जाएगा थ्री, मतलब हमारे थ्री डेसिमल प्लेसेस है, तो हम यहाँ पे तीन नंबर के बाद पॉइंट लगाएंगे। तो कैसे करेंगे? काउंट करो वन टू थ्री, तो जीरो के बाद हमारा यहाँ पे पॉइंट लगेगा। तो क्या आ गया आपका? Twenty four point six three, ये आपका आंसर है। ओके, इस तरीके से आप लिख सकते हो। ठीक है, तो चलो अभी हम चलते हैं थर्ड में। हमारा थर्ड क्वेश्चन क्या दिया गया है? थर्ड क्वेश्चन हमारा है zero point five seven multiply by two. ये भी सिंपल है एकदम, जैसे मैंने आपको बाकी कराया है वैसे ही हम करेंगे। तो देखो ज़ीरो पॉइंट फाइव सेवन यहाँ पर लिखो multiply by two, two seven zero क्या होगा? फोर्टीन का फोर, तो फोर्टीन का फोर यहाँ पर, one carry over, two five zero क्या होगा? टेन, तो आपका टेन जो रहेगा और उसमें वन हमें ऐड करना है जो ये फोर्टीन का कैरी ओवर है, तो टेन प्लस वन हो जाएगा इलेवन, तो इलेवन का वन यहाँ पर, दूसरा वन यहाँ पर carry over, two zero zero होगा आपका जीरो, और यहाँ पे जो वन कैरी ओवर है तो जीरो प्लस वन आपका क्या हो जाएगा? वन, तो आप यहाँ पर वन लिख दो। ओके, अब हमारा ये हो गया आंसर।
हमें क्या करना है? पॉइंट लगाना है। तो कितने नंबर, अब देखो हमें देखना पड़ेगा कितने डेसिमल प्लेसेस है। तो यहाँ पे कितने नंबर के बाद पॉइंट है? वन टू, दो नंबर के बाद पॉइंट है। यहाँ पर तो पॉइंट है ही नहीं, तो मतलब हमें यहाँ पर वन टू, दो नंबर के बाद यहाँ पर पॉइंट लगाना है। तो हमारा आंसर क्या आ गया? वन पॉइंट वन फोर, ठीक है। अब चलते हैं फोर्थ, जो हमारा लास्ट मल्टीप्लीकेशन है। क्या दिया आपको फोर्थ में? फोर्थ में आपको दिया गया five point zero four multiply by zero point seven, ठीक है। चलो इसे भी सॉल्व करते हैं हम। यहाँ पर आप लिखो five point zero four multiply by zero point seven upon, देखो सिंपल हम करेंगे नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन, उसके बाद हम पॉइंट लगाएँगे। सेवन फोर ज़ार क्या होता है? ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट का आपका एट यहाँ पर, और two carry over seven zero zero zero, और जो टू कैरी ओवर था जीरो प्लस टू हो जाएगा आपका टू। सेवन फाइव ज़ीरो क्या होगा आपका? थर्टी फाइव, तो आप यहाँ पे लिख दो थर्टी फाइव, ओके। अब ये जीरो से मल्टीप्लाई करना है तो जीरो फोर ज़ार जीरो, जीरो जीरो ज़ार जीरो, जीरो फाइव ज़ार जीरो। अब इसे हमें ऐड कर देना है। ऐड करो एट, यहाँ पे अगर आप चाहो जीरो डाल दो तो एट प्लस जीरो एट ही रहेगा, two plus zero two, five plus zero five, three plus zero three. अब हमें पॉइंट डालना है, तो कैसे पॉइंट डालेंगे? हमने क्या किया था, डेसिमल प्लेसेस चेक करना है। तो यहाँ पे कितने नंबर के बाद पॉइंट है? वन टू, दो नंबर के बाद पॉइंट है, यहाँ पे एक नंबर के बाद पॉइंट है, तो टू प्लस वन मतलब थ्री डेसिमल प्लेसेस है। तो हमें यहाँ पे हमें तीन नंबर के बाद पॉइंट लगाना है, तो वन टू थ्री, तो हमें फाइव के बाद यहाँ पे पॉइंट लगाना है। तो हमारा आंसर क्या आ गया? Three point five two eight. ये हमारा है फाइनल आंसर फोर्थ का। ओके, अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर, जो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर है, वर्ड प्रॉब्लम है, तो वो कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। पहले हम यहाँ पर लिख देते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। देखो आपको टेक्स्ट बुक में क्या दिया गया है, तो देखो यहाँ पर आपको क्वेश्चन क्या दिया गया है, यहाँ पर यहाँ पर आपको बोल रहे हैं Virendra bought 18 bags of rice, each bag weighing 5.205 KG. क्या बोल रहे हैं? वीरेंद्र ने 18 बैग राइस के लेकर आए, चावल के लेकर आए, और उसमें से हर एक जो बैग था वो कितने किलो का था? 5.250 250 केजी का था हर एक bag. How much rice did he buy all together? क्या बोल रहे हैं? उसने पूरा कितने किलो चावल खरीदा। ओके, तो अगर आपको ये पता करना है उसने पूरा कितना किलो चावल खरीदा है, तो जो एक बोरी के वजन कितना है 5.250 केजी है, तो एक बोरी मल्टीप्लाई बाय 18 बैग्स आपको करना है, तब आपको ये मालूम पड़ेगा टोटल उसने कितना किलो चावल खरीदा। आगे और क्वेश्चन क्या है, सॉरी <clears throat> If the rice cost forty two rupees per K G how much did he pay for it क्या बोल रहे हैं? अगर जो चावल था वो फोर्टी टू रुपीज़ पर के जी है तो उसने कितने पैसे दिए चावल के लिए? ये पूरा जो चावल उसने खरीदा है, कितने पैसे दिए? सबसे पहले हमें क्या करना है? हमें 18 मल्टीप्लाई बाय 5.250 करना है, तब हमें मालूम पड़ेगा कितना किलो चावल इसने टोटल खरीदा। तो जो हमें टोटल मिलेगा, उसको मल्टीप्लाई कर देना है 42 से, तब हमें मालूम पड़ेगा उसने कितना रुपया टोटल पे किया चावल के लिए। तो कैसे आप करोगे? एकदम अच्छे से मैं आपको बताता हूँ। चलते हैं हम नोटबुक की तरफ। यहाँ पर देखो, सबसे पहले आप क्या लिख दोगे? One bag contain 5.250 KG of rice. क्या लिखा है कि एक बैग के अंदर 5.250 किलो चावल है, ये हमें पता है। So 18 bag will contain 5.250 multiply by 18 KG of rice. तो 18 बैग में कितने चावल होंगे? हमें जो एक बैग का जितना वजन है उससे 18 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो चलो करते हैं। तो यहाँ पे देखो है 5.250 मल्टीप्लाई बाय 18, तो एट जीरो हज़ार क्या होगा आपका? जीरो। एट फाइव ज़ीरो क्या होगा? फोर्टी। फोर्टी का जीरो यहाँ पर, फोर ऊपर। एट टू ज़ीरो आपका क्या हो जाएगा? सिक्सटीन। ओके, और देखो हमारा फोर कैरी ओवर था, तो सिक्सटीन प्लस फोर कितना हो जाएगा? ट्वेंटी। तो ट्वेंटी का जीरो यहाँ पर, और हमारा टू यहाँ पे कैरी ओवर। एट फाइव जीरो क्या होगा? फोर्टी। फोर्टी और जो दो कैरी ओवर हमारा आया था, फोर्टी प्लस टू क्या आ जाएगा? फोर्टी टू। तो आपका यहाँ पर आ जाएगा फोर्टी टू, ठीक है, फोर इधर टू इधर हो गया। अब हम इससे मल्टीप्लाई करते हैं वन से, वन जीरो ज़र क्या आपका zero, one five zero five, one two ज़र टू, वन फाइव ज़र फाइव। ओके, अब इसे हम करते हैं ऐड, प्लस का साइन डालो, यहाँ पे चाहिए तो आप जीरो डाल दो, जीरो प्लस जीरो आपका जीरो रहेगा, zero plus zero zero, zero plus five आपका फाइव रहेगा, टू प्लस टू आपका हो जाएगा फोर, फोर प्लस फाइव आपका हो जाएगा नाइन। क्या मिला आपको आंसर? Ninety four thousand five hundred. अभी हमें पॉइंट कितने नंबर के बाद लगानी है? देखो कितने डेसिमल प्लेसेस है, वन टू थ्री, तीन नंबर के बाद पॉइंट है, नीचे पॉइंट नहीं है, तो हमें यहाँ पे तीन डेसिमल प्लेसेस मिले हैं, तो यहाँ पर हम वन टू थ्री, तीन नंबर के बाद यहाँ पर पॉइंट लगा देंगे। मतलब हमें क्या आंसर मिला कि जो, जो वीरेंद्र है उसने 94.5 केजी चावल खरीदा टोटल, ये हमें टोटल मालूम पड़ा है। तो हम कैसे लिख देंगे यहाँ पर? हम यहाँ पर लिखेंगे Virendra bought 94.5 KG of rice, ये हमें पता है। The cost of one KG of rice is 42, ये भी हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि एक किलो चावल की कीमत है बयालीस रुपये। तो अब हमें क्या पता करना है कि 94.5 किलो चावल की कीमत क्या होगी। तो हम क्या करेंगे, the cost of 94.5 KG of rice is equal to 94.5 multiply by 42। तो हम यहाँ पर ऐसे लिख के मल्टीप्लाई करते हैं। चलो अभी टू फाइव ज़ीरो क्या होगा टेन, टू फोर ज़ीरो क्या होगा एट प्लस वन आपका हो जाएगा नाइन, और टू नाइन ज़ीरो क्या हो जाएगा आपका एटीन, अब देखो फोर से करते हैं, फोर फाइव ज़ीरो क्या होगा twenty, two carry over, four four zero क्या होगा सिक्सटीन, प्लस टू एटीन, तो एटीन का एट यहाँ पर आपका वन कैरी ओवर। और उसके बाद हमारा फोर नाइन ज़ीरो क्या होगा, फोर नाइन ज़ीरो क्या होगा हमारा थर्टी सिक्स प्लस वन हो जाएगा आपका थर्टी सेवन। अब इसको हम करते हैं ऐड, देखते हैं ऐड करके हमारा आंसर क्या आता है। यहाँ पे प्लस की साइन डालो, यहाँ पे जीरो डाल दो, जीरो प्लस जीरो आपका जीरो होगा, nine plus zero nine, eight plus eight आपका सिक्सटीन, और one carry over, one plus seven eight, और प्लस वन वाला कैरी ओवर आपको हो जाएगा नाइन, थ्री, यहाँ पे आपका थ्री आ जाएगा। ओके, आपका आंसर क्या है thirty nine thousand six hundred and ninety. तो हमें यहाँ पर क्या करना है, पॉइंट लगाना है। तो कितने डेसिमल प्लेसेस है यहाँ पे देखो, एक नंबर के बाद पॉइंट है, नीचे पॉइंट नहीं है, मतलब एक डेसिमल प्लेस है, तो हम यहाँ पे एक नंबर के बाद पॉइंट लगाएंगे, ठीक है, मतलब जीरो के बाद यहाँ पे पॉइंट। ओके, तो मतलब हमारा जो चावल था, जो वीरेंद्र ने चावल जो खरीदा था, वो कितने रुपए का उसको पड़ा, thirty nine, three thousand nine hundred and sixty nine rupees का पड़ा। तो आप कैसे लिख दोगे फाइनल आंसर? आप पहले लिखोगे Virendra bought ninety four point five K G of rice, मतलब उसने ninety four point five K G rice total लाया और उसने ही paid three thousand nine hundred and sixty nine for the rice, उसने तीन हज़ार नौ सौ, तीन हज़ार नौ सौ उनहत्तर रुपये राइस के लिए पे किया। ठीक है, ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर फोर। अभी हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। तो देखो टेक्स्ट बुक में आपको क्वेश्चन नंबर फाइव क्या दिया गया है, हम देखते हैं पहले। यहाँ पे आपको बोल रहे हैं Vedika has twenty three point five metres of cloth. क्या बोले, वेदिका के पास twenty three point five metre cloth है। She, she use to make five curtains of equal size. क्या बोल रहे हैं, उसने पांच पर्दे बनाए, पांच कर्टेन्स बनाए सेम साइज के। If each curtain required four metre twenty five centimetre to make, how much cloth is left over. क्या बोल रहे हैं, अगर हर एक कर्टन, हर एक पर्दा चार मीटर पच्चीस सेंटीमीटर कपड़ा लगा है हर एक पर्दे को बनाने के लिए, तो कितना कपड़ा बचा वेदिका के पास। ये कपड़े का इस्तेमाल किया वेदिका ने पांच कर्टन बनाने के लिए, पांच पर्दे बनाने के लिए, जिसमें से हर एक पर्दे को चार मीटर पच्चीस सेंटीमीटर लगा। तो अब कितना कपड़ा बचा वेदिका के पास, वो आपको बत-, बताना है। तो कैसे हम करेंगे इसको, देखो आपको करना क्या है, पहले हमें ये क्या देखना है कि एक पर्दा बनाने के लिए कितना मीटर कपड़ा लग रहा है, चार मीटर पच्चीस सेंटीमीटर। इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे पाँच से, फाइव से, तो हमें मालूम पड़ेगा पांच पर्दा बनाने के लिए कितना मीटर कपड़ा चाहिए। तो जितना हमें आएगा हमारा आंसर, हम क्या करेंगे, उसको हम twenty three point five zero से माइनस करेंगे, तब हमें मालूम पड़ेगा वेदिका के पास कितना कपड़ा बचा। कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पर सबसे पहले देखो आप लिखोगे four metre twenty five centimetre, ये कपड़ा है एक पर्दा बनाने का कपड़ा है, जिसे हम लिख सकते हैं four point two five मीटर। इस तरीके से हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो अभी देखो, the cloth needed for one curtain, मतलब कि एक पर्दा बनाने के लिए कितना चाहिए हमें कपड़ा, 4.25 मीटर, जो हमने ऊपर लिखा है, ठीक है। अब the cloth needed for five curtain, अब पाँच पर्दा बनाने के लिए कितना कपड़ा चाहिए, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे, 4.25 मल्टीप्लाई बाय 5, तुम्हारा आंसर क्या आएगा, फाइव फाइव क्या होगा, ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव का फाइव यहाँ पर two carry over, five two ज़ा टेन प्लस टू आपका हो जाएगा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का टू यहाँ पर वन कैरी ओवर, देखो पॉइंट बीच में आ गया, और फिर फाइव फोर ज़ार क्या होगा आपका ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस वन क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन, तो twenty one point two five metre कपड़े लगेंगे पाँच पर्दे बनाने के लिए, ठीक है। कितने, पाँच पर्दे बनाने के लिए। अब देखो हमें क्या बताना है कि वेदिका के पास कितने कपड़े बचे हैं, तो पाँच पर्दे बनाने के लिए जितने कपड़े लगेंगे हमें उसको माइनस कर देना है twenty three point five zero से। तो कैसे हम करेंगे, cloth remained with Vedika twenty three point five minus twenty one point two five, तो हम यहाँ पर करेंगे twenty three point five zero minus twenty one point two five. Zero minus five होगा क्या, नहीं होगा, क्योंकि ऊपर वाला नंबर नीचे वाले नंबर से छोटा है। तो ये जीरो अपने बाजू वाले से बोरो करेगा, उधारी मांगेगा, तो ये अपना फाइव इसको वन देगा, तो ये खुद बन जाएगा फोर और ये बन जाएगा टेन। अब माइनस कर सकते हैं, टेन माइनस फाइव क्या होगा फाइव, फोर माइनस टू क्या होगा टू, बीच में पॉइंट आ गया, यहाँ पे पॉइंट है, थ्री माइनस वन होगा आपका टू, टू माइनस टू आपका होगा जीरो। मतलब वेदिका के पास कितने कपड़े बचे, two point two five metre कपड़े वेदिका के पास बचे। तो आप फाइनल आंसर कैसे लिखोगे, two point two five metre of cloth remained with Vedika, इस तरीके से आप लिख दोगे। ओके, तो यहाँ पे हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव भी कंप्लीट। इसके साथ साथ हमारा PracticeSet16 कंप्लीट हो गया है। अभी अगले वीडियो में मैं आपको कराऊंगा PracticeSet17। तब तक आप ये वीडियो जो मैंने आपको कराया अच्छे से पढ़ लो, प्रैक्टिस कर लो, ताकि अगर आप, आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.